चलिए CAIIB का, BFM का, बी मॉड्यूल का मार्केट रिस्क जो कि यूनिट नंबर 10 और 11 में है, 10 कम का पूरा करके 11 में भी आधे तक पहुंच गए हैं। एक दो क्लासेस में ये मार्केट रिस्क भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा। और मार्केट रिस्क में एक आध न्यूमेरिकल हमने स्टार्ट कर दिया था इसमें, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो भी टॉपिक हैं थोड़ा समझने की कोशिश करें, पढ़ें, रिवाइज करें। जहाँ से भी आपको जो मटेरियल मिलता है उसमें वो चीज़ ढूंढें जो आपने पढ़ ली, वो चीज़ नहीं ढूंढें जो नहीं पढ़ी है। पहले वो चीज़ ढूंढें जो आपने पढ़ी है, चाहे आधे मन से पढ़ी है या पूरे मन से। हो सकता है कि क्वेरी देखने के बाद आपको कुछ लगे कि हाँ हम इसको ऐसे करना चाहिए हमको, ठीक है। चलो अब यहाँ पर शुरू होता है हमारा, अभी मैंने म्यूट कर दिया सबको। स्क्रीन पर देखिए आप लोग जो हम लोग पढ़ रहे थे, कल हमने कवर किया था इसमें न्यूमेरिकल पार्ट कवर किया था जिसमें बीपीवी बेसिस पॉइंट्स वैल्यू, ठीक है। और उससे पहले हमारा था इसमें सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी और बेसिस पॉइंट वैल्यू, दो चीज़ों पे हमने चर्चा करी थी। अब हम बात कर रहे हैं थर्ड पॉइंट की, जिसका नाम है ड्यूरेशन। ड्यूरेशन तो ड्यूरेशन जो है एक मैकाले नाम के ये जो स्टैटिस्टिशियन टाइप के रहे, इन्होंने जो है स्टडी किया इन्होंने, तो इसीलिए इनका नाम मैकाले ड्यूरेशन रखा हुआ है। ये जो भी हम पढ़ रहे हैं ड्यूरेशन मीन्स ड्यूरेशन का वर्ड जब भी आ जाए तो इसका मतलब मैकाले ड्यूरेशन, ठीक। Frederick Macaulay 1930 as me as a means of describing a bond's price sensitivity to yield change with a single number. इसका मतलब ये है कि बॉन्ड प्राइस की सेंसिटिविटी कितनी है जब यील्ड में चेंज आता है।
बॉन्ड्स प्राइस कितना मूवमेंट करता है, कितना हाईली सेंसिटिविटी है, लो सेंसिटिविटी है जब यील्ड में चेंज आता है। This is equivalent to time, और इसको इन्होंने इक्विवेलेंट टू टाइम बोला। On average that the holder of the bond must wait to receive the present value of the cash flow. इन्होंने ये बोला कि जो आज आप पेमेंट कर रहे हैं वो कितने टाइम बाद, तो इसमें क्या किया उन्होंने, this is equal to time on average that the holder of the bond must wait to receive the present value of the cash flow. जो आज वो पेमेंट दे रहा है उसको एक्चुअल में वो फ्यूचर में जब मिलेगा तो कब उसे उसके इक्वल मिलेगा। In other words this represent cash flow centre of gravity. ये भी एक क्वेश्चन आपका बनता है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होता है, कैश फ्लो होता है। It implies that if, अब यहाँ पे you know थोड़ा छोटा सा एग्जांपल लेने की कोशिश करिए, फाइव ईयर का है, सिक्स परसेंट का बॉन्ड है, फेस वैल्यू उस पर सौ रुपये है और उसमें semi annual six monthly interest उसमें मिलता है, और जबकि वो है फाइव ईयर का, लेकिन उसकी मैकॉले ड्यूरेशन कितनी निकाली उन्होंने, थ्री पॉइंट सेवन ईयर, ठीक है। Then total cash flow to be received over the five year period of कितना, वन थर्टी। अब वन थर्टी क्यों होगा, उन्होंने बोला सिक्स परसेंट है, तो सिक्स परसेंट का मतलब फाइव ईयर, मतलब हर साल छः रुपये मिल रहे हैं सौ रुपये पे, तो वन थर्टी रुपये मिले उसे। From the bond would be equivalent to the receiving one thirty at the, तो जो इसने कैलकुलेट किया उसने वन थर्टी कैलकुलेट किया, तो वन थर्टी को जब कैलकुलेट किया जो कि फाइव ईयर में उसे मिल रहा है, तो उसमें उसने मैकॉले ड्यूरेशन में कहा कि थ्री पॉइंट सेवन ईयर में बुलेट पेमेंट में इसने कहा at the end of three point seven year as a bullet payment. तो बुलेट पेमेंट होता है लमसम, मतलब पूरा पेमेंट। ड्यूरेशन और modified duration is Macaulay duration. तो ड्यूरेशन हो मॉडिफाइड ड्यूरेशन हो तो is Macaulay duration discounted by one period yield to maturity. तो अभी इसमें थोड़ा सा आपको यहाँ से शायद क्लियर नहीं होगा, क्योंकि जो यील्ड टू मैच्योरिटी है, मैच्योरिटी टॉपिक है, Y T M, Y T M बोलते हैं इसको। इस चैप्टर को जब आप पढ़ेंगे तो इसमें जो भी अभी आपके मन में क्वेरी आ रही है वहाँ क्लियर होंगे। अभी आप सिंपल ये मानिए कि कोई कैश फ्लो है उसका प्रेजेंट वैल्यू कितने समय में मिलेगी, तो उस कैलकुलेशन को उन्होंने मैकॉले ड्यूरेशन बोला, जबकि वो इंस्ट्रूमेंट अपनी एक ड्यूरेशन रखता है।
अब यहाँ पर देखिए, the longer the duration of security the greater will be the price sensitivity. तो ये हमने देखा हुआ है कि जब भी ड्यूरेशन सिक्योरिटी का लॉन्गर होता है तो उसकी प्राइस सेंसिटिविटी क्या होती है, हायर होती है। और अगर मैं कहूँ मैच्योरिटी पे, ये कल या परसों में बात हुई थी, मैच्योरिटी पे प्राइस सेंसिटिविटी कितनी होती है, कोई आंसर कर पाएगा? मैच्योरिटी पे प्राइस सेंसिटिविटी क्या होती है?
जीरो।
जीरो, ठीक है।
Zero sir.
लेकिन जो और पीरियड जितना लंबा है उस पर सेंसिटिविटी कितनी है, ग्रेटर होगी। तो इसमें बोला will be price sensitivity greater will be the price sensitivity to yield change and the higher would be the risk. और जितनी सेंसिटिविटी हायर होगी उतना ही रिस्क एसोसिएशन क्या होगा उसका ज्यादा होगा। Bond price changes can be estimated with the help of modified duration by using the following relationship. अब इसमें क्या फॉर्मूला बना है, approx percentage change in price modified duration into yield change. तो ये एक फॉर्मूला है, इसकी ये सारी जो कैलकुलेशंस हैं आपको वाईटीएम टॉपिक में क्लियर होंगी।
ये क्या बोला पापा?
वाईटीएम का टॉपिक, अ, मैडम पढ़ाएँगे आपको।
क्या बोला है? ये क्या बोला है?
प्रशांत सिंह जी, मैंने थोड़ी सी देर के लिए माइक खोला आपका और आपका जो है वार्तालाप चालू हो गया। तो अभी मैं इसमें सिर्फ यही कह रहा हूँ कि एक ड्यूरेशन है, मैकॉले ड्यूरेशन है। मैकॉले ड्यूरेशन को वाईटीएम वाले टॉपिक में समझाया हुआ है, उसके अकॉर्डिंग जब तक आप उसे नहीं देखेंगे या उसे उसकी क्लास नहीं होगी तब तक ये चीज़ समझ में नहीं आएगी। अभी तो हम सिर्फ बात कर रहे हैं जो मार्केट रिस्क में जो मेजरमेंट किए जाते हैं। यहाँ देखिए रिस्क मेजरमेंट जो मार्केट रिस्क में किया जाता है, तो इसने बोला हुआ these provide an objective measure of market risk in transaction, in a transaction और portfolio market measure are based on. तो ये जितने भी मार्केट रिस्क कैलकुलेट किए जाते हैं पोर्टफोलियो में या ट्रांजैक्शन में, तो वो सेंसिटिविटी या डाउनसाइड पोटेंशियल से किए जाते हैं। तो सेंसिटिविटी की बात कर रहा था, तो सेंसिटिविटी में मैंने बोला था दो मेथड हैं, एक तो बीपीवी का मेथड है और एक ड्यूरेशन का मेथड है। तो यहाँ पे जो टू लिखा हुआ था बुक में मैंने बताया था, इसको आप ए कर लीजिए और इधर जो है ये ड्यूरेशन को क्या कर लीजिए आप लोग, बी। तो बुक में पूरे सीक्वेंस जो है गड़बड़ है, केवल आपको जो, जो पैराग्राफ लिखे हैं उनको समझते हुए चलना है, ठीक है। अब डाउन साइड पोटेंशियल क्या होता है? डाउन साइड पोटेंशियल में क्या होता है, जो पॉसिबल लॉस हो सकता है आपको, possible loss only and ignore the profit. तो प्रॉफिट पोटेंशियल को हम लोग अपसाइड बोल रहे थे ना, अगर आपको ध्यान होगा एक दो क्लास पहले अपसाइड पोटेंशियल का वर्ड यूज किया था मैंने, ठीक है। तो यहाँ पे अपसाइड पोटेंशियल को किस नाम से जानते हैं, प्रॉफिट पोटेंशियल, और डाउन साइड को किस नाम से आते हैं, लॉस पोटेंशियल या लॉस, ठीक है। तो इसमें बोला downside risk is the most comprehensive measure of the risk as it integrates sensitivity and volatility with the adverse effect of uncertainty. यहाँ से एक क्वेश्चन आपका आएगा कि डाउनसाइड पोटेंशियल निकालने में क्या-क्या चीजें इंटीग्रेट होती हैं। तो उसने बोला है कि इंटीग्रेट सेंसिटिविटी और वॉलेटिलिटी को निकाल के जो कैलकुलेशन की जाती है उसको डाउनसाइड पोटेंशियल में स्टडी करते हैं। This is the measure that is most relied upon by banking and finance. तो अधिकतर लोग कौन सी मेथड यूज कर रहे हैं? डाउनसाइड पोटेंशियल, ठीक है। डाउनसाइड पोटेंशियल में क्या-क्या चीज आती है? अब आता है वैल्यू एट रिस्क, कितना मनी आपका रिस्क में है। तो यहाँ पर ही बोलता है how much we can lose. तो वैल्यू एट रिस्क का मतलब ओवरऑल कितना पैसा रिस्क में लगा हुआ। जैसे हम लोग लोन देते हैं तो लोन देने का मतलब रिस्क हो गया, लेकिन ऐसा लोन जिसमें जीरो रिस्क है तो वो रिस्क में नहीं है, लेकिन अदर हमारे रिस्क में है। तो ऐसे ही मार्केट में जो पैसा लगा हुआ उसमें कितना रिस्क में है। The answer is there is a possibility that we can lose everything, मतलब लॉस कितना हो सकता है, सब कुछ हो सकता है। ऑल दो it may have, मतलब बहुत कम पॉसिबिलिटी है लेकिन हो सकता है। वैल्यू एट रिस्क वार बोलते हैं, attempts to create a more useful answer by altering the question. अब उसने बोला कि पहले तो बोला कितना हम लूज कर सकते हैं, ठीक है, तो इसने बोला how much can we accept to lose. अब यहाँ पे क्या है, वैसे तो ये कहता है भैया हम सब लूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ एक वर्ड यूज किया, उसका नाम क्या है, कौन सा वर्ड यूज किया?
Accept.
Expect.
Expect, sorry.
कि हाँ, ऊपर जो बोला उसने, उसने कहा कि भैया कितना हम लूज कर सकते हैं, उसने कहा सारा you lose कर सकते हैं, लेकिन हम उम्मीद कितनी है।
एक्सपेक्ट।
अगर हम कहेंगे लॉस कितना होगा, भाई सारा ही डूब सकता है, लेकिन उम्मीद कितनी है, तो वो कौन से टेक्निक से निकलता है?
Bar.
वार टेक्निक से, ठीक है। What is the loss potential? The answer could be that we can lose a maximum of rupees into the VAR over the next week. अब यहाँ पे क्या एक चीज यूज किया, time horizon, and may expect that 90% confidence. तो यहाँ पे तीन चीजें आ रही हैं। तो पहला तो आएगा अमाउंट, जिसको वार बोला हुआ, फिर बोला टाइम होराइजन, और फिर थर्ड क्या बोला, 99% कॉन्फिडेंस। तो इन तीनों चीजों को मिला करके इस वार की स्टडी की जाती है। अब देखिए आगे जरा, इस पर एक बात और आपको बोलनी, जब ये मेरा क्लास पूरा हो जाएगा तो आपको एक वीडियो का लिंक दिया जाएगा जो कि आपके कोर्स में अवेलेबल है। बहुत छोटा वीडियो, लेकिन कोई बड़ी बात नहीं है कि वो आपको 5 मार्क्स दे दे।
बहुत छोटा प्रिसाइज वीडियो है, तो हल्का हल्का अभी आप टच करके चलते जाइए। उस वीडियो में बता रखा है कि कैसे कैलकुलेट करना है, और है सिंपल वो, ठीक है, क्योंकि वो, अ, एडिटेड वीडियो है, उसमें रिकॉर्ड, मल्टी रिकॉर्डिंग करके मल्टी स्क्रीन करके यूज किया हुआ है, तो वो ज़्यादा अच्छा बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, VaR is defined as the predicted worst. तो प्रिडिक्टेड वर्ड आने का मतलब क्या हुआ, जब भी हम, आपने देखा होगा प्रिडिक्टेड, एस्टिमेटेड, जब हम फर्स्ट पेपर पढ़ रहे थे तो इन शब्दों का बार बार इस्तेमाल हो रहा था। Worst case loss at a specific क्या कॉन्फिडेंस लेवल, यानी आपका प्रेडिक्शन किसका, वार का प्रेडिक्शन, और उसमें क्या शामिल है, कॉन्फिडेंस लेवल, और इसमें क्या शामिल है, एक टाइम होराइजन, ठीक है। एज्यूमिंग नॉर्मल ट्रेडिंग करने, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, जो ये वार वाला जो कैलकुलेशन होता है वो किन कंडीशन में होता है, तो क्या आप आंसर देंगे,
Normal trading condition.
Normal trading condition में जो ये बता रहे हैं। और आपने देखा था जब हम सैंपलिंग का टॉपिक कर रहे थे, एस्टिमेशन कर रहे थे, हर उसमें ये बता रहे थे कि ये सब जो एस्टिमेशन हो रहे हैं हमारे कौन सी कंडीशन में हो रहे हैं, नॉर्मल कंडीशन में हो रहे हैं, ठीक। कोई अलग अलग कोई कंडीशन आ जाएगी तो हमारे एस्टिमेशन गलत हो सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ न्यूमेरिकल क्रिया होते हैं। अब bank having one day VAR, उसने जो है खुद निकाल के दे रखा है कि एक दिन का वीआर कितना है,
दस करोड़।
इसका मतलब एक दिन का रिस्क कितना है, वैल्यू एट रिस्क। और ये जो रिस्क है कितने परसेंट कॉन्फिडेंस लेवल पे है, इंटरवल पर है,
99%.
99। अगर वो कहता है 99% कॉन्फिडेंस लेवल है, इसका मतलब कहता है एक चांस है, कितने में से,
हंड्रेड।
100 में से, ठीक है। और 2.5 डे कितने वर्किंग डे में,
ढाई सौ एक ईयर।
तो इसमें आप लोगों को ध्यान रखना है कि जब भी क्वेश्चन आएगा इसमें एक साल के कितने दिन माने जाते हैं,
ढाई सौ।
2। क्यों 250, क्यों? क्योंकि इसमें SATUREDAY SUNDAY हॉलीडे को स्किप किया जाता है। जो 365 होते हैं ना, 365 डेज में ऑलमोस्ट 104 तो ये चला गया आपका, तो कितना हो गया 211, 11 आपके हॉलीडेज हो गए, सॉरी 251, 261, इसमें 11 आपके हॉलीडे हो गए, तो आपका कितने दिन बचे, 250 वर्किंग डे बचे, ठीक है। तो वहाँ अगर 250 वर्किंग डे है और कॉन्फिडेंस लेवल 90% है, तो इसका मतलब कि ढाई, 2.5 डेज आपको क्या हो सकता है, लॉस हो सकता है, बाकी दिन नहीं होगा, ठीक है।
सर ये 250, अ, 250, अ, वहाँ पर देगा या इसको एज्यूम करना पड़ेगा?
हम्म, अगर वो पूरे ईयर की बात करेगा तो आप इसे 250 लेंगे।
हाँ। सर ये कुछ कुछ वीडियो में ये 252 भी दिए, बोला गया।
252।
हाँ।
अब ये कह सकते हैं कि, कि उससे शायद बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता होगा। क्यों बताऊं? जैसे अगर 252 लेते हैं आप और 250 का 1% निकालते हैं तो कितना आएगा?
फोर, 2.5।
और 2.52 डेज का मतलब हम लोग क्या ट्रीट करेंगे?
3।
3। तो 3 डे चाहे 2.5 से लें या 2.52 से लें, अल्टीमेटली कितना आएगा?
3।
3 आएगा। तो शायद इसलिए इसका बहुत फर्क नहीं पड़ता होगा। ठीक है, मैंने तो जहां देखा 252, 250 ही देखा। ठीक है, तो आप ग्रुप में शेयर कर सकते हैं वो सीन जहां पर वो बात बोली गई है।
टूर सर का, सर, टूर सर का वीडियो में है।
ठीक है, चलो अब यहाँ पे देखिए, टू सर के वीडियो में था। ठीक, तो यहाँ पर अगर वो कहता है, इसको बात दोबारा समझे कि 99% कॉन्फिडेंस लेवल है, तो इसका मतलब फेल होने के चांस कितने परसेंट है?
1%।
1%। 1% ऑफ दीज डेज, 250 का 1%, 2.5 डे। इसका मतलब ये है कि 3 डे ऐसे हो सकते हैं जिसमें हमको क्या उठाना पड़े? Loss. That daily loss will be more than 10 crore under normal trading condition. तो जब उसने वीआर निकाला, कितना है वीआर? 10 करोड़। ठीक है, और वो कहता है कि इतना 90% कॉन्फिडेंस में सही बात बोल रहा है, 1% में ऐसा हो सकता है कि हमारा लॉस या वैल्यू एट रिस्क कितना हो सकता है? बोलो,
10 करो।
10 करोड़। This also means that there is 1% chance that daily loss limit may exceed 10 crore. तो जो वीआर उसने निकाला हुआ है, उसने अब इसको थोड़ा सा सैम्पलिंग एस्टिमेशन समझते हैं। उसने कहा साहब मेरा जो वीआर है 10 करोड़ है, तो उसने पूछा आपके कॉन्फिडेंस लेवल क्या है, उसने कहा 99%। इसका मतलब 1% चांस इससे ज्यादा हो सकता है। अगर मैं आपसे कहूं, इसी क्वेश्चन में बोलूं कि four percent, sorry, 96% confidence level, confidence level, तो आप बता सकते हैं कि डेली लॉस कितने दिन एक्सीड कर सकता है 10 करोड़ से?
4।
कितने डेज ऐसे हैं जब आपका लॉस 10 करोड़ से ज्यादा हो सकता है?
Sir ten days.
Ten days बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि आपका लॉस होगा कितने परसेंट? फोर परसेंट डेज। तो टू फिफ्टी का फोर परसेंट कितने डेज होगा? टेन डेज।
Ten ten.
तो पूरे साल में दस दिन ऐसा हो सकता है कि आपका दस का दस करोड़ से ज्यादा का लॉस हो जाए। और ये सब कौन सी कंडीशन में होता है?
Normal.
Normal. It does not estimate losses in abnormal situation. ठीक है। VAR measures the potential loss in market value under normal circumstances of a portfolio using estimated volatility rate of price. अब इसको समझिएगा, VAR क्या मेजर करता है? वो कहता है पोटेंशियल लॉस कहां पर? मार्केट वैल्यू में। कौन सी कंडीशन में?
Normal.
नॉर्मल कंडीशन में। यूजिंग क्या यूज करता है ये?
Estimated volatility.
हाँ, एस्टिमेटेड वॉलेटिलिटी रेट, ठीक है, या उसको प्राइस मूवमेंट बोलते हैं। And correlation, how rates prices move in relation to the each other for a, बोलते जाओ,
Horizon.
Given
given horizon,
Horizon sir. Given horizon.
time horizon.
एक समय में, longer the time horizon more the VAR. तो जितना लंबा समय होगा, अगर आप पांच साल में देखेंगे तो वीएआर ज्यादा निकल के आएगा।
Risk.
Measured with a given confidence interval. अब ये जो पैराग्राफ है, ये पैराग्राफ आपका क्वेश्चन में कैसे आ सकता है, सुनिएगा जरा। तो बोलेगा कि वीएआर के बारे में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है या क्या है। तो उसने कहा it measures the potential losses, it measures the potential loss under, बोलो,
Normal circumstances.
Normal substances.
normal condition, ठीक है, और यूजिंग एस्टिमेटेड
Volatile.
वॉलेटिलिटी रेट, ठीक है, कोरिलेशन रेट्स और prices move in relation to each other. तो किस किस के बीच में कोरिलेशन बता रहा है? रेट और प्राइस।
एक तो रेट और जिसको प्राइस मिलने वाला है सर,
हाँ, फॉर ए गिवन
एक टाइम पीरियड में होराइजन।
होराइजन, एक टाइम पीरियड में, ठीक है, measured with a given confidence interval. In calculating VAR, we can consider the volatility of price or correlation of price with respect of all other assets liability in portfolio. Normal, normal circumstances refer to the fact that VAR is not a measure when market is under. तो ये बार-बार बात आ रहा है, ठीक है। तो अभी ये जो VAR की बात आ रही है, छोटा सा एक वो मैं आपको दिखाता हूँ जरा, एक मिनट रुकिएगा आप, है ना।
सर एक मिनट सर, आपकी बात रोकूंगा।
हम्म, हम्म,
इसमें ना In a given horizon, ठीक है, and measured within a given confidence interval.
हम्म,
ये थोड़ा सा होरिजन भी एक टाइम हो गया,
मैं बता दूं, हॉरिजन टाइम हो गया। और जब भी वीएआर की बात करेगा तो उसके साथ कॉन्फिडेंस इंटरवल देना पड़ेगा उसे कि मैं जो कह रहा हूं मेरी बात कितने, कितने परसेंटेज केसेस में ओके होती है
मतलब प्री डिसाइडेड टाइम में।
उस टाइम में। कहेगा अगर, अगर उसने निकाला है, वो कहेगा मैंने तीन, तीन ईयर, थ्री ईयर के लिए निकाला है, ठीक हो गया। हम उससे पूछेंगे आपका कॉन्फिडेंस इंटरवल क्या है, वो भी बताएगा वो। कॉन्फिडेंस इंटरवल भी उसे बताना पड़ेगा कि वो अपने बात पे कितना वो है।
ओके।
सर डेली वोलेटिलिटी अगर कैलकुलेट करने दे तो वो स्टैंडर्ड डिविएशन वाला फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा।
हाँ बिल्कुल, डेली वॉलेटिलिटी का फॉर्मूला ही वही है जिससे सेंसिटिविटी निकालते हैं ना।
हाँ।
अभी क्या आपको मेरे अलावा ये, ये वीडियो की आवाज आ रही कोई?
वीडियो की? नहीं नहीं नहीं।
नहीं सर, नहीं नहीं,
नहीं sir.
नहीं आ रही ना? तो वीडियो दिख तो रहा होगा आपको,
हाँ सर।
यस सर।
दिख रहा है ना? इसमें वीएआर को क्या लिखा हुआ देखो इन्होंने, क्या फॉर्मूला लिखा हुआ, VAR is equal to daily
Volatility into Z.
Volatility into Z.
Volatility into क्या लिखा हुआ है,
Z.
Z.
Z. अब जेड स्कोर तो वहाँ से आएगा कॉन्फिडेंस लेवल से ना, ठीक है।
Yes sir.
अच्छा, वीएआर अमाउंट निकालना अगर हो आपको तो जितना पैसा उसने इन्वेस्ट किया हुआ है इनटू वीएआर, वीएआर कहाँ से निकलेगा, गिवन होगा क्वेश्चन में। वीएआर क्या होगा, वो कहेगा अगर डेली वॉलेटिलिटी जो है वो गिवन है, मान लिया 50 करोड़ है, वॉलेटिलिटी किसमें होगी, अमाउंट में होगी, जो वीएआर होगा। वीएआर किसमें होगा, अमाउंट में,
अमाउंट
Amount.
कि भैया हमारा वीएआर 50 करोड़ का है, ठीक है, ठीक है। तो वीएआर अमाउंट को बोला उसने इन्वेस्टमेंट इनटू वीएआर, और वीएआर निकालने का फॉर्मूला क्या बताया उसने, वॉलेटिलिटी इनटू जो जेड स्कोर होगा, ठीक है। और वीएआर अमाउंट जब निकल रहा है तो वो या तो 7 डेज पे या मंथली पे या किस पे निकलता है, ईयरली पे, ईयरली।
ईयर ईयरली।
Daily basis.
और मंथली में यहाँ देखो 30 लिखा हुआ और 25 लिखा हुआ दिख रहा है, तो वो वही बात है कि जैसे हम लोग यहाँ पर थ्री सिक्सटी फाइव की जगह कितना ले रहे थे?
Yes sir.
Two fifty.
Two fifty.
Two fifty. तो मंथली में यहाँ पे थर्टी की जगह क्या कर देते हैं?
ट्वेंटी फाइव।
ट्वेंटी फाइव लेते हैं, ठीक है।
सर वीकली तो फाइव डेज होगा ना?
अच्छा, अब है
वीकली सेवन फाइव होगा ना?
वीकली में आपने देखा कहीं पे?
नहीं, अगर फाइव होगा तो फिर फिर ट्वेंटी फाइव कैसे हो जाएगा?
हाँ
नहीं अ, अरिंदम जी, वीकली में कितना देखा आपने? स- पाँच देखा है क्या?
पाँच।
पाँच। और वो पाँच देखने का रीजन क्या होगा?
SUNDAY,
दो, SATURDAY और SUNDAY, ठीक है।
SATURDAY SUNDAY.
तो पहले हम ये जरा देख लेते हैं कि जो वीएआर अमाउंट है ये कैसे होता है। जितना आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है उसको वीएआर से क्या करते हैं, इनटू करते हैं, ठीक है। अब मंथली अगर है, सॉरी डेली है, डेली को मंथली कन्वर्ट करना है, डेली को क्या करना है?
मंथली।
मंथली। तो ये इसने डेली दिया हुआ है इस क्वेश्चन में और यहाँ मंथली, तो ये कन्वर्ट करने वाला फॉर्मूला जरा देख लो आप लोग, क्या कह रहा है। डेली वीएआर को इंटू रूट टू है, daily VAR into root
T
T
T, root T time.
time.
तो अगर इसे मंथली कन्वर्ट करना है तो रूट थर्टी या रूट ट्वेंटी फाइव, अगर इसे ईयरली कन्वर्ट करना है तो,
Two fifty.
two fifty.
तो ईयरली करना है तो रूट टू फिफ्टी। तो रूट टू फिफ्टी का वैल्यू क्या आएगा?
Fifteen point eight one.
Fifteen point eight.
Fifteen point eight या सिक्सटीन मान लो, ठीक है। तो सिक्सटीन का टू फिफ्टी सिक्स होता ना, ठीक है। तो जो ये सिक्सटीन आ रहा है उससे आप जो ऊपर डेली वी आर इंटू कर लो। ये बात समझ पा रहे हैं कि आप डेली से मंथली कैसे निकालेंगे?
हाँ सर।
Yes sir.
अच्छा, अगर मंथली दिया हो तो डेली कैसे निकालेंगे?
डिवाइड कर देंगे।
वो रूट में इधर आ जाएगा, ठीक है। अगर मंथली गिवन है तो उसको डिवाइडेड बाई रूट थ्री कर देना, तो क्या निकल जाएगा? डेली निकल जाएगा, ठीक है।
डेली निकल जाए।
अच्छा, थोड़ा सा और देखते हैं इसमें। ये एक क्वेश्चन टाइप का दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। क्या है इस क्वेश्चन में, देखिए जरा। ये इस क्वेश्चन में थोड़ा देखने की कोशिश करें। सबसे पहले क्या लिखा हुआ है?
Daily volatility.
Daily Volatility.
Two point five percent है, ठीक है। इन्वेस्टमेंट कितना किया हुआ है?
दस लाख।
Ten lakh.
कॉन्फिडेंस लेवल कितना है?
Ninety five.
Ninety five.
Ninety five percent.
तीनों चीज आ गई ना इसमें, ठीक है। अब कॉन्फिडेंस लेवल में उसने सबसे पहले यहाँ पे V A R amount into Z किया हुआ दिख रहा है।
हम्म।
जेड का स्कोर कितना लिया हुआ है?
One
One point six.
Five
जो कि 95% में जो हमने तरीका बताया था उसमें 1.64 या 1.65 आएगा समथिंग, ठीक है।
जी जी यस हम्म हम्म।
इनटू ये 1025 कहाँ से आया ये देखिए जरा,
टू पॉइंट फाइव परसेंट ली two point zero
आपका देखो जो ये वॉलेटिलिटी है पर डे का कितना है इसमें 2.05, 2.05 को रूट थर्टी से मल्टीप्लाई करके क्या बनाया उसने,
two point zero five monthly V R
Monthly.
मंथली बना दिया। तो मंथली में जब इसको कैलकुलेट करा 2.05 इंटू इतना, तो कितना आ गया,
दस पॉइंट दस।
ठीक है। और यहाँ पे अमाउंट कितना इन्वेस्ट किया हुआ उसने,
ten lakh
टेन लैक्स
10 लाख। तो ये 1025 जो निकल के आया है, 1025 VAR अमाउंट निकल के आया, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, इस वीडियो को इस क्लास के बाद देखना है। ये छोटा सा वीडियो है, मेरे ख्याल से कितने मिनट का वीडियो है ये, 8 मिनट का वीडियो है, ठीक है। तो VAR से रिलेटेड इसमें दो तीन कॉन्सेप्ट बता रखे हैं इस वीडियो में, छोटे से वीडियो में। यहाँ पे जेड का स्कोर भी कैसे निकालते हैं वो भी बता रखा है, डेली कैसे निकालते हैं, ईयरली कैसे निकालते हैं, उस चीज़ को इसमें एक्सप्लेन किया हुआ है इस वीडियो में, ठीक है। चलो यहाँ से इसको मैं हटा रहा हूँ अभी। चलो, तो यहाँ पर जो VAR का कॉन्सेप्ट है, VAR जो होता है जितना अमाउंट आप लगा रहे हैं उतना इंटू VAR करेंगे, और VAR होता है परसेंटेज में। VAR किसमें होता है, परसेंटेज में। अगर 3% VAR है और आपने 50,000 लगा रखे हैं तो आपका वैल्यू एट रिस्क कितना आ गया, बोलिए।
Value at risk per day
पंद्रह सौ।
वन पंद्रह सौ।
हाँ, ये पर डे का ही मान लो, ठीक है, 1500 रुपये आ गया। अब 1500 के बाद उसमें उसको मंथली कन्वर्ट करना है, अगर आपने आपसे पूछा कि मंथली निकालो तो इंटू क्या करेंगे, रूट
Twenty five.
Twenty five.
25 कर
Twenty five
twenty five
देंगे, ठीक है, ठीक है, ठीक
seventy five hundred.
पचहत्तर सौ।
है। हाँ, तो ये थोड़ा सा नया कॉन्सेप्ट है, थोड़ा सा एक बार देखने, ये वीडियो देखना पड़ेगा तब थोड़ा सा समझ में आएगा, ठीक है। चलो अगला, ये भी एक नंबर का क्वेश्चन है, यील्ड वर्सेस प्राइस वॉलेटिलिटी। अब ऊपर हमने देखा था ना कि यील्ड और प्राइस के बीच में क्या निकाली जाती है, वॉलेटिलिटी, और इसी का नाम क्या है बोलो,
Degree of variance in yield.
हाँ, जिसको कोरिलेशन बोल रहे हैं हम, ठीक है। क्या बोल रहे हैं इसको हम, कोरिलेशन। ये कैसे निकलेगा, yield volatility is the degree of variance. आप, आपको पता है वेरिएंस कैसे निकालते हैं?
वेरिएंस कैसे निकालते हैं?
स्टैंडर्ड डेविएशन का
Standard
एक्स
स्क्वायर करते
स्टैंडर्ड डेविएशन का स्क्वायर रूट।
कुछ वैल्यूज होती हैं, उसका एक्स बार निकालते हैं, फिर उसका एक्स माइनस एक्स बार निकालते हैं, फिर उसका एक्स माइनस एक्स बार का क्या करते हैं, स्क्वायर करते हैं, फिर उसका क्या करते हैं, सम करते हैं, डिवाइडेड बाई क्या करते हैं,
होल स्क्वायर रूट
N
एन, मतलब वो पूरा रूट कर लेते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही? यही करते हैं ना।
हम्म।
ये जो, ये जो निकल के आ रहा है, क्या निकल के आ रहा है,
स्टैंडर्ड डेविएशन
standard deviation.
ठीक है। और इसमें अगर मैं बात करूं वेराइंस क्या है,
स्टैंडर्ड डेविएशन square
वेराइंस है sigma x minus x bar square upon N, ये तो वेराइंस है, ठीक है, लेकिन इस पे रूट लगा देंगे तो क्या बन जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन।
Standard
तो ये जो वेराइंस आ रहा है, है?
Standard deviation.
चलो, तो ये जो वेराइंस आ रहा है इसका यूज कैसे करते हैं? तो उसने बोला yield volatility is degree of variance in yield, this is largely unaffected by time and duration, the volatility rises as yield fall. तो जब जब आपकी यील्ड फॉल होती है तो वॉलेटिलिटी क्या कह रहा है, राइट। ये ऐसे पॉइंट्स क्वेश्चन में पूछता है वो। Price volatility is degree of variance in price, कि प्राइस में कितना वेराइंस हो रहा है। तो यहाँ आप देख लें, बहुत सिंपल बात है, क्या निकाल रखा प्राइस की आपने, ये क्या है एक्स बार एवरेज। अब ये जो ये निकाल रहा है, मान लिया एक महीने का निकाला इसने, कितने महीने का निकाला, एक महीने का।
एक महीने
अब एक बात और बताता हूँ, इसका प्रैक्टिकल कैसे करते हैं। ऐसा होता है ना, जो शेयर मार्केट में जो खेल करते हैं, जो, जो स्टडी करते हैं, वो किसी सिक्योरिटी के प्राइस को, ये लिखा ना प्राइस, एक सा, एक महीने के प्राइस लिख लेंगे, उनका क्या निकालेंगे,
एवरेज।
एवरेज, और हर प्राइस से उस एवरेज को क्या करेंगे, माइनस करेंगे,
माइनस करेंगे
माइनस करेंगे।
फिर उसके बगल में उनका क्या करेंगे,
सब्ट्रैक्ट
स्क्वायर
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 स्क्वायर करेंगे, फिर उनका सम करेंगे, और थर्टी से क्या कर देंगे, उसको
रूट कर देंगे।
से डिवाइड करना है।
डिवाइड कर देंगे। तो ये वेराइंस आया आपका, ठीक है। अब वेराइंस में बोल रहा है this is largely unaffected by yield and substantially affected by time and duration. अब यहाँ पे दो चीजें, पहले वाले में किसकी वॉलेटिलिटी निकाली उसने,
यील्ड
यील्ड की। यील्ड की जो वॉलेटिलिटी है वो किससे अनअफेक्टेड होती है,
Duration, time duration,
Time and duration से, ठीक है।
Time and
जबकि प्राइस की वॉलेटिलिटी किससे होती है?
time and duration.
time and duration.
ये जो दो लाइन थ्योरी की है ना, इससे एक क्वेश्चन है आपका थ्योरी का, वो यही इन दो लाइनों को एक ऑप्शन में देगा, वो कहेगा विच इज नॉट ट्रू या ट्रू।
ड्यूरेशन।
फिर एक बार समझेंगे कि यील्ड की वॉलेटिलिटी, अच्छा जो मैंने नीचे एग्जांपल दिया हुआ है इसमें किसकी वॉलेटिलिटी निकाली मैंने, यील्ड की या प्राइस की?
प्राइस।
बताओ, थोड़ा सा एक्सप्लोर करो। मैं ये मानता हूं कि आपको इसका बैंक में कोई यूज नहीं करना, मान लिया मैंने, मुझे पता है इसका बैंक में कोई भी यूज आपको नहीं करना है, लेकिन फिर भी थोड़ा मोटा मोटा समझने के लिए कुछ बताइए जरा।
Sir ये तो प्राइस का किए थे।
प्राइस का किए थे, बिल्कुल सही है, प्राइस का ही किए थे हम लोग, ठीक है। तो ये हमने प्राइस का ही किया था, ठीक है।
Yes sir.
ऐसे ही यील्ड का कर सकते हैं हम, ऐसे ही किसका कर सकते हैं, यील्ड का।
Yield sir.
और जब दोनों की यील्ड और प्राइस की वॉलेटिलिटी आ जाए, यील्ड और प्राइस की जब वॉलेटिलिटी आ जाती है तो उनका फॉर्मूले में यूज करते हैं हम लोग। ये जो सामने स्क्रीन पे फॉर्मूला दिख रहा है, ठीक है, दिख रहा है फॉर्मूला, इसमें किस किस चीज की वॉलेटिलिटी निकाली है,
Yes sir. Price volatility, yield volatility और basis.
दोनों की निकाली है, और इनटू क्या दिया हुआ है,
Yes sir. Basis point value yield.
जो ऊपर बीपी भी पड़ा था हमने, और डिवाइडेड बाई क्या किया हुआ है,
Yes sir.
प्राइस।
Price
प्राइस किया हुआ। अब ये जो फॉर्मूला है अगर आपको याद है और ऐसा ही कोई क्वेश्चन जिसमें इन्हीं इन्हीं वर्ड्स को यूज किया हुआ है तो आपको हेल्प करेगा,
sir divided बिल्कुल सर।
करेगा, ठीक है, ये जरूर आपको वहां पर हेल्प करेगा।
प्राइस मींस टोटल प्राइस में सर डिवाइडेड जो किया हुआ है, जो डिवाइडेड प्राइस किया वो टोटल प्राइस है।
क्या चीज? नहीं, उस चीज का प्राइस, जो जिस भी जिस भी सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं ना, उसका प्राइस होगा ना कुछ,
हाँ हाँ यस सर।
आज का प्राइस, ये जो है उसका आज का प्राइस है। और वॉलेटिलिटी कब की निकाली उन्होंने, over the period of time,
एक time horizon.
Horizon.
over the period of time निकाल रखी है, ठीक है, थोड़ा सा ऐसा हो सकता है कि आपके लिए बिल्कुल ऐसा लग रहा हो कि पता नहीं क्या हमें करना ही नहीं करना, लेकिन मेरी बस रिक्वेस्ट ही है कि इसको थोड़ा सा क्या करने की कोशिश करो, कम से कम थोड़ा पिकअप करने की कोशिश करो।
Sir, yield volatility is unaffected by time and duration. और प्राइस वोल और प्राइस वोलेटिलिटी इज, हाँ यस सर, और price volatility is affected by time and duration.
यील्ड वॉलेटिलिटी, हाँ बिल्कुल, वो फर्स्ट लाइन में जो लिखा हुआ है। हाँ, इसका मैं एक और उदाहरण दे सकता हूँ। जब भी आप प्राइस वॉलेटिलिटी पढ़ रहे थे तो आप एक जगह पढ़ रहे थे ना कि जितना लंबा समय होगा, ड्यूरेशन होगा, उतनी प्राइस वॉलेटिलिटी क्या होगी?
घटेगी नहीं, बढ़ेगी,
अच्छी अच्छी होगी, बढ़ेगी सर, बढ़ेगी,
नहीं नहीं, हाई होगी, हाई
बढ़ेगी, लॉस होगा,
बढ़ेगी सर। हाई।
हाई होगी और उतना ही रिस्क क्या होगा,
ज्यादा होगा,
बढ़ जाएगा।
रिस्क भी बढ़ेगा सर।
ज्यादा होगा। अभी पीछे ऊपर पढ़ा था हमने एक लाइन में इसको, ठीक है,
बीपीवी लॉस में आया था। यस सर।
बिजनेस लॉस में आने के चांस बनेंगे। एक मिनट को मैं आपके लिए कुछ ढूंढ रहा हूँ जरा, अगर मुझे मिल जाता है तो। नहीं मिला, एक फाइल था मेरे पास दिखाने के लिए, अभी नहीं मिल रहा मेरे को। चलो एनीवे, तो अभी इसमें इस पैराग्राफ में हमने यील्ड वर्सेस प्राइस वॉलेटिलिटी को समझा। यील्ड वॉलेटिलिटी क्या होती है? Degree of variance in
Yield
yield, और price volatility degree of variance in
degree degree price
price. Yield volatility unaffected रहती है टाइम और ड्यूरेशन से, जबकि प्राइस वॉलेटिलिटी अफेक्टेड रहती है टाइम और ड्यूरेशन से।
duration duration
अच्छा, प्राइस वॉलेटिलिटी यील्ड से अफेक्टेड नहीं होती है,
होती है, नहीं होती है।
नहीं होती है, लार्जली अनअफेक्टेड लिखा हुआ है ना, ठीक है।
यस सर,
तो ये तो थ्योरेटिकल पॉइंट हो गए, और नीचे फॉर्मूला दिया हुआ है, आपकी बुक में भी ये फॉर्मूला है,
Yes sir.
Price volatility is equal to yield volatility into BPV yield divided by price, ठीक है। या आप इसको कई, कई बार क्या होता है, किसी किसी बुक में इस तरह दिया होता है, जो ये अपॉन प्राइस है ना वो यहाँ दिया होता है, ठीक है, ठीक।
Yes sir.
और अभी हम थोड़ी देर पहले वो फॉर्मूला देख लेते, देख रहे थे, उसमें क्या था, जितनी भी प्राइस वॉलेटिलिटी है वो वीएआर से कंसर्न होती है। अब यहाँ देखिए, there are three main approaches to calculate. अब वैल्यू एट रिस्क कैसे निकलता है वीएआर निकालने का, तो पहला कौन सा मेथड है,
Correlation में
Matrix
as known as variance covariance matrix method, ठीक है। दूसरा कौन सा मेथड है
historical
historical
historical simulation
simulation.
और तीसरा कौन सा मेथड है,
Monte Carlo.
Monte Carlo. तो जो ये वीएआर हम यहाँ से पढ़ रहे थे ना, ये वीएआर, वीएआर निकालने के जो मेथड हैं वो कितने मेथड हैं,
three
three method. Correlation method होता है, दू-, दूसरा हिस्टोरिकल सिमुलेशन, तीसरा क्या है, Monte Carlo.
Monte Carlo simulation
All the three methods are based on three basic parameter. तो कौन कौन से हैं, अभी हमने थोड़ी देर पहले बात कही थी, होल्डिंग पीरियड, कितने समय तक रखना है। दूसरा हमने क्या बात, बात कही थी,
confidence interval
interval and historical time horizon over which asset price is observe.
historical
अब देखो तीन चीजें आ गई यहाँ पे। हिस्टोरिकल का मतलब क्या है, हिस्टोरिकल से मतलब क्या है
मतलब सर वो
कि
Some olden days.
दो महीने में कितना रहा, तीन महीने में कितना रहा, किसी पर्टिकुलर डे में कितना रहा,
हाँ पुराने जो आपके पास पुराना है ना, मतलब जिससे
History.
data
आप कंपेयर करना चाह रहे हैं कि जैसे आपका दो साल का रिकॉर्ड है मान लिया, कितने का रिकॉर्ड है,
two years
टू ईयर
अगर, अगर टू ईयर का रिकॉर्ड है आपके पास तो टू ईयर आपका हिस्टोरिकल वो हो गया, ठीक है। और टाइम होराइजन क्या है,
टाइम मतलब वो तीन महीने, छह महीने।
जो आगे के, आगे का आप निकाल लें, आगे की क्या नुकसान होने के चांसेस हैं आपको, आगे क्या नुकसान होने के चांस हैं, ठीक है। अच्छा आप देखिए यहाँ पे, under the correlation method the change in value of position in calculated by combining the sensitivity of each component to price change in the underlying asset. Underlying asset से मतलब जिस चीज की आप स्टडी कर रहे हैं, with a variance matrix of various component volatilities and correlation. It is the deterministic approach. तो एक क्वेश्चन ये से पूछ सकता है, वो क्या पूछेगा कि कोरिलेशन मेथड वाले में जो अप्रोच यूज की जाती है वो कौन सी होती है,
Deterministic.
Deterministic approach.
Deterministic approach, ठीक है। फिर यहाँ पे दूसरे नंबर पे कौन किसको ले आया?
Historical simulation.
Historical approach calculate the change in value of position using the actual historical movement of the underlying asset but starting from the current value of the asset. अब starting from the current value of asset का मतलब क्या हुआ? आज की डेट में एसेट की वैल्यू क्या है, यहां से स्टार्ट करके पीछे को जाता है, ठीक है, हिस्टोरिकल सिमुलेशन, ठीक है। इस बात को अभी आगे मैं क्लियर करूंगा, है ये यही बताता हूं। मोंटे कार्लो में क्या करता है वो, वो क्या करता है, sample of randomly generated price scenario. यहां तो इसने बोला कि आज का प्राइस ट्वेंटी रुपीज है, आज से पिछले दिन में नाइनटीन था, उससे पिछले दिन में कितना था एटीन, उससे पिछले दिन में कितना था सेवनटीन, या उससे पिछले दिन में कितना था नाइनटीन। तो बैक को जा रहा है, और बैक को कितने समय तक जा सकता है
One
बोलो? कुछ भी। अभी हमने ऊपर पढ़ा ना कि जो स्टडी करेगा वो हिस्टोरिकल टाइम होरिजन लिखा हुआ है यहाँ पे। वो जो प्राइस ऑब्जर्व करता है ना, पिछले एक महीने में क्या था, पिछले दो साल में क्या था, लेकिन वो आज की डेट से पीछे जाता है। It does not need a variance covariance matrix, इसमें वेराइंस और कोवेरियंस मैट्रिक्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। The length of the historical period chooses chosen does impact the result because the period is too short. अब देखो यहाँ पे अभी बात है, अगर मैं सिर्फ पांच दिन के रिजल्ट लेके अपने आगे के प्रेडिक्शन करूंगा तो वो अच्छे होंगे, या मैं पिछले छह महीने के ऑब्जर्वेशन पे प्रेडिक्शन करूंगा वो अच्छा होगा? बताओ।
सर छह महीने वाले अच्छे होंगे क्योंकि उसमें वेरिएंस कम होगा।
अच्छा होगा, वेरिएंस कम होगा। तो यहाँ बोलता है कि पीरियड टू शॉर्ट अगर होगा तो हो सकता है वो फुल वेराइटी ऑफ इवेंट को कैप्चर नहीं करेगा, and the relationship between the various asset within each asset class and if it is too long may be too stale to predict the future. और बहुत लंबा भी नहीं करना है, ऐसा भी नहीं कि हम पिछले पांच साल का वो कर ले और पांच साल में पता लगा कि कोई ऐसी ऐसी घटना बीच में हो गई जो अगले पांच साल में होगी, फिर तो वो देखते हुए। The advantage of this method is that it does not require the user to make any explicit assumptions about correlation and the dynamic of the risk factor because the simulation follow every historical move. तो सिम-, सिमुलेशन में हिस्टोरिकल मूव की स्टडी करता है और ये किसी डायनामिक को यूज नहीं करता। इसके बाद तीसरा मेथड कौन सा है?
मोंटे कार्लो, जिसमें रैंडमली लिया जाएगा सैंपल।
मोंटे कार्लो। मोंटे कार्लो में क्या बोलता है कि इसमें बोला उसने सैंपल रैंडम उठा रखे हैं। Here the user has to make certain assumptions about market structure, correlation between risk factor and volatility. He is essentially imposing his views and experience as opposed to the naive approach of the historical simulation method. देखो नेव अप्रोच क्या होती है, नेव अप्रोच में क्या होता है कि हम लोग, जैसे मैं इसको एग्जांपल में बता रहा हूँ, एक जगह और हम इसकी बात करेंगे सिमुलेशन वाले चैप्टर। आप एक मिल्क की शॉप चलाते हैं और आपका आज 50 पैकेट सेल हुआ। आपका कितना सेल हुआ आज? 50। आज आपका फर्स्ट डे था शॉप खोले हुए, तो नेक्स्ट डे आप कितना पैकेट मंगाएँगे?
50,
50। अब आपका यहाँ 40 सेल हुआ, तो नेक्स्ट डे कितना मंगाएँगे?
40,
45।
40।
फोर्टी।
फिर नेक्स्ट डे जिस दिन 40 सेल हुआ उस दिन डिमांड कितनी आ गई? 55 की।
55,
तो आप कितना मंगाएँगे? 50, 55।
55.
तो ये होती है नेव अप्रोच। नेव अप्रोच में क्या है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाते कि जो कल बिका उतना ही मंगा लो, ठीक है, ये नेव अप्रोच है। तो यहाँ ये बोल रहा है कि जो मोंटे कार्लो है इसमें कौन सी अप्रोच यूज होती है?
Naive approach.
हम्म, मैं इसीलिए ये क्वेश्चन जानबूझ के मैंने पूछा, इसमें नहीं होती है।
Yes, sir.
नेव से पहले क्या लिखा हुआ, दो वर्ड पहले लिखो,
Uh, opposite to naive approach.
As oppose as opposed
हम्म, हाँ, अपोज लिखा हुआ है।
Opposed.
उसने कहा जैसा कि नेव में करते थे वैसा इसमें नहीं करते हैं।
वैसे नहीं है।
और इसमें कौन सा क्या, क्या एक्सपीरियंस क्या यूज करते हैं वो, वो जो, जो, जो स्टडी करने वाला है वो imposing his views and,
Historical experience.
जबकि नेव अप्रोच में मैंने ऊपर बताया आपको पहले 20 था, फिर उसका 19 उठा लिया, फिर 18, जो दिख रहा है वहाँ पे ना आगे पीछे को टच करते हुए उठा लिया। तो एक तरह से अगर मैं बात करूँ जो हिस्टोरिकल सिमुलेशन है इसमें पीछे के पास्ट अवेलेबल रिकॉर्ड की स्टडी से बात की जाती है, जबकि मोंटे कार्लो में क्या होता है कि जो एक्सपीरियंस और उसका व्यू है उसके अकॉर्डिंग वो रैंडम वैल्यूज उठा लेता है, ठीक है। और हिस्टोरिकल सिमुलेशन में पुरानी पास्ट रिकॉर्ड उठाता है।
Bias.
At the heart of all three models, method of the model, the closer the models fit economic reality, the more accurate the estimated VAR numbers, and therefore the better they will be predicting the true VAR of the firm. तो अब इसमें बोला है भाई कि जो भी इकोनॉमिक रियलिटी में फिट बैठता है उसको वो जो है यूज करता है, ठीक है। There is no guarantee that the numbers of return by each VAR method will be anywhere near to each other. तो इसका कोई भी वो नहीं है। और जब आप ऐसा काम करते हैं तो अपने उसमें बता देते हैं कि हमने वीएआर कौन से मेथड से यूज या कौन से मेथड से निकाला है, ठीक है, क्लियर हो गया।
किया है।
अब इसमें बात करता है कि वीआर यूजफुल क्यों है, तो यहां से एक क्वेश्चन आपका, हाँ
सर इसमें सर इसमें जैसे ये, अ, यील्ड वर्सेस प्राइस वोलेटिलिटी लिए है, इसमें तीनों मेथड दिए हैं। तो जो पहले वाला है इसमें तो हम कोरिलेशन मेथड से, से करेंगे जिसमें वेरिएंस वेरिएंस निकालना होगा।
हाँ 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 हाँ
तो जो हिस्टोरिकल के जो सैंपल होंगे, मोंटे कार्लो के जो सैंपल होंगे, इनका भी तो हम वेरिएंस निकालेंगे ना।
ये इसका सिमुलेशन
नहीं, नहीं यूज करते ना इसमें, वो कोवेरियंस वाला मेथड यूज ही नहीं करते हैं।
इसमें सर सिमुलेशन वाला लगता है ना,
हाँ, सिमुलेशन का जो एक एक्सरसाइज करेंगे ना, हम वाला चैप्टर करेंगे, क्या बोलते हैं, सिमुलेशन वाला।
ओके, क्योंकि इसमें
मॉडल बी में
हम्म।
सैंपल तो लिए ही जा रहे हैं ना, मैं इसलिए पूछ रहा था, थोड़ा सा कंफ्यूज।
इस सैंपल का वो कंपेयर करते हैं जो ओरिजिनल रिकॉर्ड होता है, लेकिन कोवेरियंस नहीं निकालते इसमें।
अच्छा तो ओके।
तो एक आध बार और रिवाइज कर लेना आप, ठीक है। वाई वीएआर इज यूजफुल, तो पहला पॉइंट क्या है, good tool for all bank, financial institution, multinational fund manager, protection customer और शेयर होल्डर, एम्प्लॉय, सबके लिए। Translate portfolio exposure into potential impact of profit और लॉस। हम इस चैप्टर को जो पढ़ रहे हैं उसमें यही तो पढ़ रहे हैं, value at
risk.
Risk, aggregates and report multi product multi market exposure into one number. तो ये वीएआर जो आंसर आ रहा है वो सारी चीज बता रहा है। क्या बता रहा है? मल्टी मार्केट एक्सपोजर को भी बता रहा है, मल्टी प्रोडक्ट को भी बता रहा है। Meet external risk management disclosure and expectation. इसका मतलब ये है कि जो हम लोगों को डिस्क्लोजर करने होते हैं और जो लोगों की उम्मीद है हमसे, तो वो हमारे वीएआर को बताने से वो समझ जाते हैं। और vital component of current best practices in risk management की सबसे बेस्ट प्रैक्टिसेस में ये लिया जाता है। Embraced by practitioners, regulator and, मतलब सब लोग इसको अच्छा मानते हैं। Valuable as a probabilistic measure of potential loss. ठीक, तो आज जो हमने पढ़ा, देखो ये टॉपिक आपकी नॉर्मल बैंकिंग से बिल्कुल अलग है। नॉर्मल बैंकिंग से बिल्कुल अलग है, ऐसा कहीं यूज नहीं होता। आपको अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो हम बीच में वर्ड्स को बोल रहे हैं उससे आपको मदद मिल सकती है, उसका थ्योरी का एग्जाम जब थोड़ा बहुत देखना हो वो, ठीक है। तो आज हमने क्या किया, ड्यूरेशन को बात पढ़ा, और ड्यूरेशन की न्यूमेरिकल कहाँ पर होंगी आपकी, जब आपका बोलो
वाई टी एम वाला में।
वॉलेटिलिटी।
वाईटीएम वाला टॉपिक, ठीक है। फिर उसके बाद डाउनसाइड पोटेंशियल पढ़ा, और डाउनसाइड पोटेंशियल को पढ़ने के लिए हमने कौन सा टूल पढ़ा,
BPV value.
Value at risk,
value at risk, ठीक है। और वैल्यू एट रिस्क को जब हमने पढ़ा तो उसको day, one day, week, month या ईयर हॉरिजन पे बात करी, ठीक है। उसके बाद हमने यील्ड वर्सेस प्राइस वॉलेटिलिटी को पढ़ा, यानी यील्ड और प्राइस और उनकी वॉलेटिलिटी से रिलेटेड हमने कुछ ये पढ़े और एक फॉर्मूला देखा सामने, उस फॉर्मूला का यूज हम कर सकते हैं इनमें से कोई भी वेरिएबल जब मिसिंग होगा उसको निकालने के लिए, ठीक है। आमतौर पर प्राइस वॉलेटिलिटी और यील्ड वॉलेटिलिटी निकाल सकते हैं, प्राइस गिवन होता है तो इसमें से बीपीवी यील्ड निकालने को पूछ सकता है, ठीक है। और हमने वैल्यू एट रिस्क निकालने के तीन मेथड के बारे में थोड़ी सी चर्चा करी। कौन-कौन से तीन मेथड हैं?
Correlation
matrix method, variance, historical segmentation, Monte Carlo segmentation.
हाँ, तीन मेथड हमने थोड़े थोड़े पढ़े, ठीक है, और थोड़े थोड़े उनके बे-, बेसिक बातें सीखी और क्यों वी आर यूजफुल है, ठीक है। तो ये करा, इसके आगे हम नेक्स्ट उसमें करेंगे, ठीक है। तो आज का होमवर्क है रिवीजन के साथ वो वैल्यू वो देंगे हम आपको, क्या एक मैं लिंक दूंगा आपको वीडियो का, वो
वीडियो।
ठीक।
वीडियो वैसे कोर्स में तो डाला हुआ है लेकिन ढूंढने का प्रॉब्लम ना हो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसको देखना पड़ेगा एक बार।
देखना पड़ेगा।
अगर नहीं देखेंगे तो अपने आप से आप वो कर रहे हैं, ठीक है। ठीक है, मैं इमीडिएट आपको वीडियो।